जोहर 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 जो करना चाहता हूं और मेरा आप सभी सगुचे विनमора आग्राय है कि अगर वीडियो में कही इस बाते यह मे बाते प्लापत पसंद आती है और उन से यह आग्राय करने और वीडियों क्यांद अन्थ तके द्था तो आप को सीखना को म announces जानने को मिलेगा और हाँ चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब पर न तो बनता है बस ऐसे ही बैठे बैठे मेरे मन में ख्याल आया कि हमारा गौणवाना का इतिहास इतना विश्तरत और विशाल है और हमने लगभग सब्तरासो वर्ष चासन किया तो आखिर ऐसी क्या वज़े थी जो हमने इस गौणवाना भूभाग पर एक लंबे समय तक एक बिवस्था को कायाम रखा कुछ तो वज़े रही होगी कुछ तो खास था हम लोगों के पास जो इतने लंबे समय तक सासन किया और लंबे समय तक सासन वही करता है जिन में काबलियत होती है लंबे समय तक सासन वही करता है जिन में प्रजा को खुश रखने के गुण होते हैं आज के इस आधनों की योग्र में हम अंदाजा लगा सकते हैं कि पांत साल की सत्ता पर हम सबाल उठाना शुरू कर देते हैं तो यह सबाल तो लाजमी है कि कुछ तो खास रहा होगा गौन्डों की सासन चलाने की विवस्था में जिन्हों ने एक महान राज्य की स्थापन की तो इस सवाल की खोज में मैं चला इतिहास की और और जिन्हों ने इसकी सुरुवात की उनके बारे में पढ़ा और वो कोई और नहीं वो थे हमारे संभू से जिनके द्वारा दी गई विवस्था का अनुसरन करके हमने हजारों वर्सों तक सासन किया आखिर क्या थी वह संभू की विवस्था जिसका पलन करके हमने राजपाट को सम्हाला और पीछे छोड़ा एक सांदार एतिहासक पल एक एतिहासिक सांदार इतिहास यसी कौन सी विवस्था थी जिसके चलते सभी गंड जीवों ने गौणवाना सामराज को इतने वर्सों तक बड़े ही प्यार से अपनाया तो सगजनों वह विवस्था कुछ और नहीं बलकि हमारे प्रथम संभू सेक कोशोडुम के द्वारा दी गई त्रगोन सूल मारक था जिसे मुंद सूल सर्री भी कहा जाता है जिसे सभी गंड जीवों ने सहस्ता से सुईकार किया आखिर मुंद सूल सर्री क्या कहता है हम इस वारी में जानते हैं इंसान के सरीर में बहुत से अंग होते हैं और उनको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है जिसका अगर सही तरीके से उप्योग किया जाता है तो आप एक बहतर इंसान बनते हैं बहतर इंसानियत को तीसरा मार्ग है मतिशूल जिसमें मानसिक अगों सब्सक्राइब्रWowStboys इन तीनों अंगों का बहतर तरीक हैस से इस्थमाल करके आप राचपाठ चला सकते हैं । आप अपनी सब्सक्राइसथा विद्रिक हास। अब जानते हैं कि तीनों अंगों का हमें किस तरह से उपयोग करना है और संभू ने किस तरह से इनका उपयोग करने के लिए हमें कहा था तो पहले हम जानते हैं कि मोद्दूरसूल या बौधिक अंग का किस तरह उपयोग करना है और इसके अंतरगत चार मार्ग है संभू कहते हैं हर सगा की उपासना करना आपका प्रथम कर्तब है तब ही आप इनसान कहलाएंगे दूसरा मार्ग सगतालक बोले तो सगा विचार हर सगा के प्रती आपके विचार एक से रहने चाहिए उच नीच का भिध्वाओ यह सोभा नहीं देता सगा निर्णे लेने की काबलियत आपके अंदर होना चाहिए किन परिष्थितियों में क्या सही है और क्या गलत यह प्रक्ना आपको आना ही चाहिए चौंथा मार्ग सगा मूध बोले तो सगा ग्यान सगा के पति ग्यान का आदान प्रदान करना अतियुत्तमकार है इससे समाज को एक बहतर दिशा मिलती है अब आते हैं मतिसूर या मानसिक अंग को किस तरह से उपयोग करना है और इसके अंतरगत भी चार मार्ग है पहला मार्ग सगा मांड बोले तो सगा प्रेम हर सगा के प्रति आपका प्रेम भाव एक सा रहना चाहिए इससे आपके अच्छे ब्रक्तित की पहचान होती है दूसरा मार्ग सगा साथ बोले तो सगा भाव हर सगा के प्रती आपका भाव एकसा होना चाहिए किसी भी तरह की उशनीच की भावना आपको सोभा नहीं देती है तीसरा मार्ग सगा जूट बोले तो सगा एकता एकता ही ताकत की पहचान होती है आप सभी सगा को एक धागे में गुत कर रहना चाहिए बोरा बक्त आने पर एक साथ मिलकर आवाज उठाने चाहिए चौथा जो मार्ग है वह है सगा सेवा भाव संभू कहते हैं सेवा भाव रहना आपके इंसान होने का प्रमाल देता है हर सगा की सेवा प्राणी की सेवा धर्ती की सेवा इस संसार में उपस्तित उन सभी समस्त चीजों की सेवा जो इस जहां में हैं आपको करना ही चाहिए अब जानते हैं कि मेंदोल सूल या सारीरिक अंग का किस तरह से उप्योग करना है और इसके अंतरगत भी चार मार्ग आते हैं हर सगा का करतब है कि वह नेक करम करें समाज में एक अलग छबी पिश्तित करें अपने करम से एक अलग वर्चश कायम करें हर सगा का करतब है कि जिस कुल जिस समाज जिस इस्थान में उसने जन्म लिया है उसके पती हमेशा प्राण नियुच्छावर करने का सहास रखे उसे आगे बढ़ाते रहने के लिए हमेशा तयार रहे तीसरा मार्ग सगा वंक बोले तो सगा वाणी आपकी वाणी आपकी आत्मीता की पहचान है इससे आपके ब्रक्तित्तु का पता चलता है इसका हमेशा सधी प्योग करें सही इस्तमाल करें चौथा मार्ग सगा निंगा बोले तो सगा द्रश्टी हर सगा के प्रति आपकी द्रश्टी सही होनी चाहिए किसी भी सगा की समस्या में समधान करना कठिन समय में खड़े होना आपका पत्धम कर्णब हैå तो सगजनों ये हैं त्रगूर्ण सूल मारक के अंतरगत वो बारा कर्तब जिन्हें आपको अपने जीवन में अपनाना है अगर आप इन बारा कर्तब्यों को अपने जीवन में सामल करते हैं तो यकीन मानिए आपका गौंडवाना वो नहीं जीवित हो उठेगा तो सगजनों आज के वीडियो में बस अतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी को मेरी और से सेवा जोहार